प्रधान मंत्री जी इस योजना के माध्यम से अब तक एक लाख ब्यासी हजार करोड रुपे से ज्यादा की राशी हमारे अनदाता प्राप्त कर चुके हैं इस करम में प्रधान मंत्री जी के द्वारा देश के किसानों के खातों में 21,000 करोड रुपे सीधे ट्रांसफर होंगे हम अब मानिये प्रधान मंत्री जी से विनम्र निवेदन करेंगे कि वो किरपया बटन दबाकर प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी किसानों के खातों तक पहुचाने की किरपया करें उसके बाद अब हाली में PM किसान योजिना की जो पंदरावी किस्त है PM मोधी जारी करने के लिए एक बड़ा कदम उठा चुकी है आपको उता दें PM किसान योजिना के ताहत इस बार जो पंदरावी किस्त का पैसर ट्रांसफर किया जाने वाला है इसमें किसानों को 4000 रुपए की पंदरावी किस्त मिलने वाली है तो हम यह जानते हैं कि किन किसानों को PM किसान योजिना की जो पंदरावी किस्त है 4000 रुपए उनके खाते में जारी किये जाएंगे देखे अगर आपको PM किसान योजिना के ताथ एक से लेकर 14 किस्तों में से अगर किसी भी किस्त कलाव नहीं मिला है तो आने वाली 15 किस्त में आपको पिछली किस्त और 15 किस्त के पैसे जोड़ कर टोटल आपकी खाते में 4000 रुपए के धंडासी केंदर की मोधी सरकार DVD के माध्यम से जारी करने वाले हैं ऐसे में आपको अपनी EKYC का बैरिफिकेशन अवस्य करा लेना है देखें बहुत सारे किसान बाई ऐसे हैं जिनोंने अपना EKYC का बैरिफिकेशन नहीं करवाया है देखें EKYC का बैरिफिकेशन आप स्वयम से भी कर सकते हैं इसके लिए आपको गूगल पर जाना है और सर्च करना है PM किसान PM किसान सर्च करने के बाद एक official website आएगी जिस पर आप खोलेंगे तो आपको EKYC का बिकल दिखाई देगा EKYC के बिकल पर आप क्लिक करेंगे तो आपको अपना अधार नंबर डालना है आपको ये अधार नंबर डालने के बाद आपकी registered mobile नंबर पर एक OTP जाएगा OTP को submit करने बाद आपका EKYC complete हो जाएगा और जैसे ही आपका EKYC का process complete होता है आपको वता दें PM किसान योजिना के ताज जैसी किस कलाब दिया जाएगा आपकी खाते में निश्चित तौर पर PM किसान योजिना की पंदरहवी किस की जो धनरासी है ट्रांसपर कर दी जाएगी धन्यवाद